तो दोस्तों आज हम आए हुए पटना के बजार समीती और बजार समीती को नया रूप मिलने वाला है और यह देख रहे हैं आप कंस्ट्रक्शन चल रहा है पहले का बजार समीती और अभी में बहुत अंतर हो चुका है तो काफी कंस्ट्रक्शन चल रहा है यह देखे कोल्ड स्टोरेज है आलू प्याज का यहां आलू प्याज को स्टोरेज करके रखा जाता है काफी लंबे समय तक तो आप वीडियो में जानी रहेंगे हम आप जा रहे हैं बजार्शमीति करती की वज्ली मांकेट यह देख़ें मmistली मांकेट हम लोग पहुँच चुके हैं काफी दिनों से हम आया करते हैं लगवाग बचपन से हम लोग यहां घूमने आया करते हैं तो आप देख रहे हैं यह जिन्दा रेहु भीक्रा है और कोई अगर लेना चाते हैं तो यहां से भी ले सकते हैं और ठोग वेपारी भी यहां से ले जाते हैं बेचने के लिए रिटेल में पूड़े पठना में यहीं से मचली जाता है यह देखे थोग्वेपारी ले जा रहे हैं रेहू जिन्दा रेहू है तो रेट भी आपको काफी अच्छा मिल जाएगा यह देखे 10-15 केजी का कसला मचली है जो मचली खाते होंगे वो जानते होंगे यह देखे जिंगा है मातर 300 रुपे केजी जिंगा मिल रहा है जो काफी संस्ता है तो यहां जिन्दा मचली आपको मिल जाएगा अगर ठोक में लेना है तो आप यहां आ सकते हैं और जो भी लोग यहां आए हुए कमेंट में जरूर बताएं मचली मार्केट आए हुए हैं पटना के बजार श्मीत इसको कहता है किसी बेपारी के द्वारा लिया जा रहा है उसका बजन किया जाएगा यह देख रहे हैं आपको हर तरह का मचली मिल जाएगा आपको और यहां एक कभी-कभी कच्छुआ और केक्रा भी दिखता है यह देखिए यह मांगूर मचली है और इस पे तो बैन लगा हुआ है मगर मार्केट में अभी भी बिक रहा है ह। कि वह मां शारी मचली में आता है यह मार्केट काफी लंबा चार रहा है और काफी तूर तक फैला भुए है आप देख रहे हैं और कुछ परब था आभी अनन्द पूजा उसके कारण ये मार्केट में ज्यादा भीर नहीं है और मचली भी कम आया हुआ था आप देख रहे हैं मार्केट एक समय में यहाँ समुंदरी मचली भी आया करता था लेकिन अब वैंन हो चुका है यह सब देचना मना हो चुका है यह देखे बचवा मचली ही है यह अलग क्लर चेंज है और जो यहां मचली लेके बनवाना चाहते हैं वह बनवा भी सकते हैं और श्रीदेख के बजर साउयां आधा है तो यहां से मचली लेकर यहीं उसको कटवा के फिर उसके बाद घर ले जाते हैं कारी बेवस्ता यहां हैं या देके और पर्देल का मचली इसको करते हैं मरा हुआ हरता है वर्फ में लाये जाता है इसको और यह बहुत बढ़ा साइज का कतला मचली है लगबग 10 केजी का यह मचली था और रेट भी वार्गनिंग हो जाता है यहां यहां लगबग सुबद चार बजे से ब्यपारी लोग आने लगते हैं मचली लेने के लिए मौर्निंग में ही लोग आया करते हैं देखे बजन हो रहा है यहां भी देखे बजन हो रहा है और जो भी आज पास के होंगे तो जरूर यहां घुमने आए यह वीडियो कैसा लगा आपको कमेंट में जरूर बताएं और फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो मे तब तक बाइ बाइ ठेक क्या